हेलो एंड वेलकम गाइस, मैं हूं Pankaj sahu और आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with pnkj में। हम बात करने वाले हैं आज आज फिन निफ्टी का एक्सपायरी था। फिन निफ्टी के एक्सपायरी में हमने कहाँ कहाँ ट्रेड लिया, क्या ट्रेड का लॉजिक था और मार्केट ने क्या बिहेव किया। दूसरा चीज हम लोग बात करेंगे कि कल का मार्केट, वेडनेसडे का market, nifty banknifty, fin nifty का जो इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा, कौन सा सपोर्ट रहेगा, कौन सा रेजिस्टेंस रहेगा, हम पूरा डिटेल में बात करने वाले हैं। तो वीडियो का लास्ट तक बने रहना बहुत ही इंपॉर्टेंट, आपको जानकारी मिल जाएगी लास्ट तक आप वीडियो तक रहते हो तो। बट उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना, बेल का आइकन दबा लेना ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलता रहे। और अगर आप ट्रेडिंग फील्ड में नए हो तो धन का लिंक है डिस्क्रिप्शन पे, वहां से आप धन का डाउनलोड कर लेना। वहां से आप डाउनलोड करोगे तो आपको को, को, सबसे पहले तो कोर्स पे 20% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। और हमारा जो सबसे प्रीमियम जो सेटअप है लॉरेंस सेटअप, जिसका जो एक्यूरेसी है 95% एक्यूरेसी है, जो लाइव में भी ट्रेड करता हूँ, उस पर भी आपको 20% डिस्काउंट वो बेसिक और एडवांस दोनों कोर्स में मिल जाएगा। बात करते हैं आज फिन निफ्टी के एक्सपायरी में हमने कहाँ का ट्रेड लिया। टोटल आज बात करते हैं ना, मार्केट में बहुत ज़्यादा वोलेटाइल था, बहुत ज़्यादा मार्केट था, अपसाइड डाउन साइड। आज जो मार्केट था, आज का मार्केट बहुत दिनों के बाद ऐसा मार्केट बना था। मैं अपना पेन भी निकाल लेता हूँ, पेन से मैं बस समझाने की कोशिश करता हूँ कि हमने ट्रेड कहाँ लिया और क्या लॉजिक था। फर्स्ट ट्रेड में हमारा जो बना था, फिन निफ्टी में हमने ट्रेड किया आज। फर्स्ट ट्रेड हमने बनाया था सी साइड के लिए। सी साइड का मार्केट गैप अप ओपनिंग हुआ, बहुत लोगों को लगा कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा, ठीक है, मार्केट ऊपर भी थोड़ा सा बढ़ा, मार्केट थोड़ा सा ऊपर गया यहाँ से। उसके बाद मार्केट ने हमने सी साइड यहाँ प्लान किया था, यहाँ से हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ था, इस लेवल पे स्टॉप लॉस हिट हुआ था। बट तुरंत हमने 5 पॉइंट का स्टॉप लॉस लेके यहाँ पे फिर पी का प्लान कर लिया, बिकॉज देखो प्रीमियम जो है ना सी का बढ़ नहीं रहा था, इसलिए मैं प्रीमियम का, प्रीमियम में हमेशा नजर रखता हूं, प्रीमियम का लाइव में बताता भी हूं कि प्रीमियम का क्या मूव चल रहा। और हमने यहां से कैप्चर किया पी साइड के लिए मूवमेंट, और पी साइड का ये पूरा का पूरा मूवमेंट कैप्चर किया। ये ट्रेड का लॉजिक था। देखो मार्केट बहुत देर से कंसोलिडेट कर रहा था इस फेज में, और मार्केट ऊपर पे सस्टेन नहीं कर पा रहा था यहां से बाहर का। अब इस मूवमेंट को हमने कैप्चर कर लिया और लगभग जो प्रीमियम का प्राइस था 40 से 50 पॉइंट, इस पे हमने प्रॉफिट बनाया था। उसके बाद टोटल अगर बात करते हैं, आज मार्केट बहुत ज़्यादा वोलेटाइल होने के कारण मार्केट में हमने 6 से 7 ट्रेड बनाया, जिसमें से 3 का स्टॉप लॉस 5-5 पॉइंट का लगा। बट हमने scalping भी किया, 10 पॉइंट 15 पॉइंट का scalping करते रहे। लास्ट में हमने 2 घंटा ट्रेड नहीं बना पाया, बिकॉज मार्केट इतना ज़्यादा ट्रैप कर रहा था, मार्केट का कोई पता नहीं चल पा रहा था कि मार्केट किधर का जाने वाला है। देखो यहाँ पे एक साइकोलॉजिकल लेवल था 20,500 का, फिर निफ्टी का मैं बात कर रहा हूँ 20,500 का, इस पे हमने एक ट्रेड बनाया था, कॉल साइड में पाँच दस पॉइंट लिया था, फिर यहाँ पे एक डाउन साइड 10 पॉइंट लिया था। तो scalping करके हमने ट्रेड ये बनाया था। मार्केट यहाँ से जो टूटना स्टार्ट हुआ डाउन साइड, दोनों साइड को आज मार्केट अच्छा खासा दिया, दोनों साइड में ट्रेड अच्छा खासा मिला था। और अगर बात करते हैं यहां से, इस लेवल से, इस लेवल से देखो ये हाई फोर हंड्रेड ये लेवल ट्वेंटी थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड यहाँ से मार्केट का जो डाउनफॉल आया और मार्केट यहाँ से अभी क्लोजिंग जो मिला है हमें मार्केट का आज ट्वेंटी थाउज़ेंड फोर हंड्रेड का क्लोजिंग मिला है। ओके तो टोटल आज हमने लगभग लगभग सात ट्रेड लिया, जिसमें से दो से तीन लाख हमारा स्टॉप लॉस लगा। बट प्रॉफिट पे ही रहे, आज हमारा जो प्रॉफिट निकला, जो बड़ा पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ निकला था, और बाकी दस दस पॉइंट का scalping हमने किया। ओवरऑल अच्छा खासा मार्केट था, आज का मार्केट ट्रेंडिंग था, वोलेटाइल था, दोनों साइड में पी सी दोनों साइड में अच्छा खासा मार्केट था। अब मैं पंद्रह मिनट में आपको ये मार्केट दिखाता हूँ। पंद्रह मिनट में क्या चल रहा है मार्केट का, इस पे ये देखो, अभी चार दिन से अगर बात करते हैं, पाँच दिन से, one two three four five, five strength day market gap up opening, gap up opening, gap up opening, पाँच दिन से लगातार मार्केट गैप अप ओपनिंग कर रहा है। मार्केट में बायर लोग को अच्छा खासा सी साइड में जो लोगों ने एंट्री ले रहे हैं सबको अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे रहा। अब मार्केट में थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग का चांसेस बन रहा बिकॉज आज का मार्केट जो है ना क्लोजिंग भी जो जो दिया हुआ है, ये देखो ज्यादा रेड कैंडल यहाँ पे बना था। कल का मार्केट बहुत ज्यादा वोलेटाइल था। कल मैंने एनालिसिस के बताया था कि अगर ब्रेकआउट होता है यहाँ से, उसके बाद मार्केट का एक अच्छा खासा मूव आ सकता है। देखो सेम आया, ब्रेकआउट तो हुआ, गैप अप ओपनिंग होके ब्रेकआउट हुआ, मार्केट रिटेस्ट करने आया, ऊपर पे अच्छा खासा मूव यहाँ तक का लेवल का दिया। उसके बाद यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आया थोड़ा सा, और अभी जो लेवल बन रहा है ना, अभी का लेवल फिर निफ्टी का देखोगे तो एक बियरिश मूव बन रहा है, मार्केट नीचे से जो है एक ट्रेड लाइन बना रहा। अब ट्रेड लाइन जो बन रहा है ये ट्वेंटी थाउज़ेंड फोर हंड्रेड के लेवल पे बन रहा है। ये लेवल मार्क कर लेना। अगर मार्केट कल फ्लैट ओपनिंग होता है ना तो ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, और ये ट्रेड लाइन को ब्रेकआउट आता है तो नेक्स्ट जो लेवल रहेगा ट्वेंटी थाउज़ेंड थ्री हंड्रेड। बिकॉज देखो यहाँ पे इस जगह पे ना सबसे ज्यादा पुट राइटर हैं ट्वेंटी थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड पे, ट्वेंटी थाउज़ेंड पुट फाइव हंड्रेड पे अभी मार्केट ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, तो हम लोग इसी को रेजिस्टेंस लेवल मानेंगे, और रेजिस्टेंस लेवल से पुट राइटर यहाँ पे बहुत सारे बैठे हुए हैं। तो मार्केट को अगर यहाँ से मार्केट अगर इस लेवल पे आता है, अगर इस लेवल पे आता है, अगर फ्लैट ओपनिंग होता है तो एक यहाँ से फॉल आ सकता है। बट हम, मैंने बताया ना कि मार्केट में हम लोग जो है क्रिकेट वाला आ, काम करते हैं। अगर मार्केट का किधर भी मूव आएगा हम लोग कैप्चर करने की कोशिश करेंगे। बट मार्केट अगर गैप अप ओपनिंग कल फिर होता है और ऊपर पे इस लेवल के यहाँ तक पहुंचता है तो यहाँ से एक शॉर्ट का फिर से बन सकता है। बट मार्केट अगर इसके ऊपर पे सस्टेन करता है twenty thousand five hundred seventy five, ये लेवल मार्क कर लेना इसके लिए, फिर निफ्टी के लिए इसके ऊपर पे सस्टेन करता है तो मार्केट का एक और अपसाइड का मूव आ सकता है। बट इसका जो चांसेस है वो थर्टी परसेंट है और बियरिश होने का चांसेस सेवेंटी परसेंट है, तो ये चीज मार्क कर लेना। अब बात करते हैं निफ्टी का। निफ्टी का क्या लेवल बन रहा है? निफ्टी में भी सेम फाइव स्ट्रेंथ दे गैप अप ओपनिंग, आज भी गैप अप ओपनिंग। मार्केट में देखो five one two three four five, five strength दे gap up opening. Market already जो है लगभग लगभग हम बात करते हैं nineteen thousand three hundred four hundred thirty इस लेवल को टच कर चुका है मार्केट। अभी भी 500 के लेवल से थोड़ा सा नीचे है बिकॉज 19,500 पे यहाँ पे भी बहुत ज्यादा पुट राइटर बैठे हुए हैं मार्केट में, ठीक है। तो हमारा जो रेजिस्टेंस लेवल तो ये बन जाएगा हमारा 19,430 ये रेजिस्टेंस लेवल बन जाएगा। डाउन साइड के लिए ये जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 19,290 अभी मार्केट देखो इसी लेवल पे कहीं ओपन होगा। अगर इस लेवल पे ओपन होगा मार्केट के लिए अपसाइड का रेजिस्टेंस यहाँ से एक शॉर्ट का बन सकता है डाउन साइड के लिए इस लेवल तक अगर मार्केट आता तो। बट मार्केट अगर इस लेवल को कहीं ब्रेक करता है तो फिर ये लेवल आपको आराम से मिल जाएगा। इस लेवल तक आप twenty nineteen thousand two hundred eighty तक का शॉर्ट बना सकते हो। बट याद रखना गाइज अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो मार्केट का बहुत बड़ा फॉल आ सकता है यहाँ से, और जो फॉल आएगा ना आपको यहाँ तक 19,000 तक का लेवल भी मिल सकता है, ठीक है। तो इस लेवल को वॉच आउट कर लेना। जब तक मार्केट इस लेवल पर रहेगा थोड़ा सा भी ट्रिकी मार्केट रहेगा। जैसा आज का मार्केट था बहुत ज़्यादा ट्रिकी मार्केट था, बहुत लोग आज के मार्केट को समझ नहीं पाए, बहुत अजीब टाइप से मार्केट आज बिहेव कर रहा था। मार्केट ना साइडवे था ना ऊपर जा रहा था नीचे आ रहा था। बहुत अच्छा खासा मार्केट अगर बात करते हैं बहुत अच्छा खासा मार्केट था, बट ट्रैप ज़्यादा था। मार्केट का प्रीमियम जो है ना थर्टी पॉइंट एक कैंडल पे बढ़ जा रहा था। तो ऐसा मार्केट भी देखने के लिए मिलता है, ऐसा सिनेरियो भी आता है मार्केट में। तो सब तरह का मार्केट आपको देखने के लिए मिलेगा। Bank Nifty, bank Nifty same level mark कर लेना। ये जो लेवल है अपसाइड के लिए 45,000 का लेवल को ब्रेक कर चुका है मार्केट, एक बार टच कर चुका था, उसके बाद से यहाँ पे फॉल आने लगा। और अभी जो मार्केट का मस्ट लेवल है, अभी ये लेवल देखो, ये लेवल, ये लेवल को ब्रेक कर चुका है। देखो मार्केट अगर बैंक निफ्टी ना ये लेवल को ब्रेक कर चुका है और इसके नीचे क्लोजिंग दिया 45,300 के नीचे में भी क्लोजिंग है। तो ये एक बेयरिश मूव का साइन हो सकता है मार्केट के लिए। अभी हम लोग एक ट्रेड लाइन लगा लेंगे। अगर मार्केट फ्लैट ओपनिंग होता है, इस ट्रेड लाइन को ब्रेक करता है तो डाउन साइड देखो 44,985 इस लेवल तक पहुंच सकता है। बट मार्केट अगर कहीं ऊपर गैप अप ओपनिंग होकर इसके ऊपर सस्टेन कर जाता है ना, तो मार्केट का नेक्स्ट ये लेवल तक आराम से 45,600 तक फिर टच करने के लिए एक बार जा सकता है सेकंड रिटेस्ट के लिए। तो ये प्लान कर देख लेना। लॉरेन की बात करते हैं हम लोग। लॉरेन भी आज तीनों में जबरदस्त प्रॉफिट दिया। बैंक निफ्टी में भी जबरदस्त प्रॉफिट, निफ्टी में भी जबरदस्त प्रॉफिट कॉल साइड पे। ये देखो, ये लाइव में भी मैंने दिखाया था। निफ्टी का ये ट्रेड था लगभग एक सौ तिरपन पॉइंट का, ये प्रॉफिट बना के दिया था। बैंक निफ्टी में लगभग साढ़े तीन सौ पॉइंट का प्रॉफिट बना के दिया था। ये देखो, ये लाइव में दिया, दिया था साढ़े तीन सौ पॉइंट का। और फिर निफ्टी में जो बना के दिया था लॉरेंस सेटअप ने, ये भी लगभग सौ पॉइंट से एबव कहीं प्रॉफिट बना के दिया था। ये लाइव में भी मैंने दिखाया था, ठीक है। तो लॉरेंस सेटअप में तीनों में सेटअप में आज प्रॉफिट बनाया था, तीनों में सी साइड का दिया था। लास्ट लास्ट जाते जाते इसने पी साइड का दिया। ये देखो पी साइड का प्लान किया था और पी साइड अभी देखो कल कल कहीं गैप डाउन ओपन ना हो जाए, क्योंकि लॉरेंस जो है ना बीटीएसटी ट्रेड भी दे देता है, ठीक है। तो गैप डाउन ओपन, क्योंकि देखो आरएसआई से अभी जो है ना मूविंग एवरेज से नीचे ही मार्केट ट्रेड कर रहा है, तो हो सकता है ये ओके। तो देखते हैं अभी आ, क्या हो सकता है कल का मार्केट पे। मिलते हैं फिर कल मार्केट में। टिल then अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Till then good bye and जय हिंद।